हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को मेरा नमस्कार। आज हम सोया और आलू के न्यू रेसिपी लेके आए हैं। ये देखिए, हमने ताज़ा ताज़ा सोया लिया है। सोया जो है ठंड में शरीर को बहुत ही गर्म रखता है। आप ज़रूर ही ट्राई करिएगा ये रेसिपी। सोया को हम इस तरीके से काट लिए हैं, काट के धुल लिए हैं, अच्छी तरीके से रख दिए हैं। इसका पानी निकल गया है छन्नी वाली थाली में। देखिए, इधर हम पैन रख दिए हैं, गर्म हो रहा है तो इसमें हम सरसों का तेल डाल रहे हैं। आधा चम्मच हम जीरा ऐड कर रहे हैं तड़का के लिए। इसमें हम बारीक अदरक कद्दूकस कर रहे हैं। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं लहसुन दरबरा कुटा हुआ 1 चम्मच। इसको हम चला दे रहे हैं, अच्छी तरीके से पक जाए। इसमें हम ऐड करेंगे हरी मिर्च, एक लिए हैं दरबरी कुटी हुई। ये देखिए, अच्छी तरीके से ब्राउन हो गया है। इसमें अब हम ऐड कर रहे हैं सोया। हम रख दिए थे, पानी निकल गया है देखिए, तो इसको हम पूरा ऐड कर दे रहे हैं। अब इसको हम चला दे रहे हैं। ये देखिए, सोया अच्छी तरीके से हमारा पक रहा है। ये सोया गल गया है तो इसमें हम आलू पहले से ही बॉयल किए हैं, आलू ऐड करेंगे। आधा छोटा चम्मच हम अमचूर पाउडर ऐड कर रहे हैं, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च दरबरी कुटी हुई, आधा छोटा चम्मच हम हल्दी पाउडर ले रहे हैं। स्वाद अनुसार हम नमक ले रहे हैं। हम ज़्यादा मसाला नहीं ऐड करेंगे। इसको अच्छी तरीके से मिलाएंगे। ये देखिए, खिला खिला आलू और सोया हमारा हो गया है। इसको जो है छोटी बड़ी आलू हम एक साइज का दबा के कर ले रहे हैं इस चम्मच से। ये मसाला देखिए हमारा खिला खिला बन के रेडी हो गया है। इसको रख देना है ठंडा होने के लिए। इधर हम आटा पहले से लगा के रख दिए थे तो इस तरीके से लोई ले रहे हैं। ये हमने रोटी जैसे लिया है। ये आलू मसाला हम इसमें इस तरीके से रख रहे हैं चम्मच से। देखिए, इसको हम फोल्ड करेंगे।
इस तरीके से हम फोल्ड कर लिए हैं। अब इसको हम बड़ी कर ले रहे हैं। ये देखिए हम इसको बेल रहे हैं, ये बिल्कुल भी फट नहीं रहा है और अच्छी तरीके से रोटी जैसे बन गया है। ये तावा गरम है हमारा, इस पे हम रख दिए हैं। ये एक तरफ हो गया है, इसको हम पलट दे रहे हैं दूसरी तरफ पकने के लिए। इस तरफ हम ऑयल लगा रहे हैं। एक तरफ हम ऑयल लगा दिए हैं तो दूसरी तरफ भी ऑयल लगा रहे हैं। ये देखिए हमारा पराठा फूल आया है, ये कितनी अच्छी तरीके से बन गया है। इसको हम प्लेट में रख ले रहे हैं। इसी तरीके से हम और बना ले रहे हैं। देखिए ये बिल्कुल भी फटा नहीं है, बहुत ही आसान से बन जाता है। देखिए इस तरीके से हम सभी पराठा बना के रेडी कर ले रहे हैं। ये हमारा पराठा इस तरीके से बन के रेडी हो गया है। आप लोग को अच्छा लगा हो तो कमेंट ज़रूर करिएगा और हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। सभी भाई बहनों को नमस्कार और धन्यवाद।